triphala churna एक ऐसा चूर्ण है जिसको बच्चे से लेके बड़े हर कोई जानता है। और आज हम इस वीडियो में बात करेंगे डाबर के triphala churna के बारे में, जो कि आप देख रहे हैं मेरे स्क्रीन पे। और, और triphala churna एक ऐसा चूर्ण है जो आपके शरीर में त्रिदोष को हटाता है, मतलब वात, पित्त, कफ, ये तीनों दोषों को हटाता है। और हम जानते हैं कि आज मार्केट में कई सारे ब्रांड है जो कि triphala churna बनाते हैं, तो हमें डाबर का ही क्यों triphala churna यूज करना चाहिए। डाबर एक ऐसा ब्रांड है जो देश विदेशों में कई दशकों से अपने अच्छे प्रोडक्ट को लेकर जाना जाता है। और अच्छे प्रोडक्ट का मतलब मेरा यह नहीं ब्रांड, अच्छे प्रोडक्ट से मतलब है उसके अंदर जो इंग्रेडिएंट मिले उसकी क्वालिटी, अगर उसकी क्वालिटी अच्छी होगी तो उससे रिजल्ट अच्छा, अगर उससे रिजल्ट अच्छा आएगा तो डेफिनेटली लोग बहुत उसे यूज करेंगे। तो हम इस वीडियो में देखेंगे डाबर का जो triphala churna है वो कैसा है, उसके बाद देखेंगे हम इसको यूज कैसे करें, और उससे पहले triphala churna के बेनिफिट क्या-क्या होते हैं। जैसे कि मैंने बताया, triphala churna एक ऐसा चूर्ण है जो आपके शरीर में त्रिदोष को हटाता है। त्रिदोष मतलब वात, पित्त, कफ। वात मतलब आपके इंटेस्टाइन से रिलेटेड प्रॉब्लम, पित्त मतलब आपके स्टोमक से रिलेटेड प्रॉब्लम, कफ मतलब आपके रेस्पिरेटरी सिस्टम से रिलेटेड प्रॉब्लम। अगर आपका रेस्पिरेटरी सिस्टम, स्टोमक और इंटेस्टाइन मतलब वात, पित्त, कफ, ये तीनों हेल्दी रहेंगे तो आपको कभी भी कुछ हेल्थ रिगार्डिंग प्रॉब्लम नहीं होगा, आप हमेशा हेल्दी ही रहेंगे। आयुर्वेद में यही कहा गया है, इसलिए triphala churna बहुत ही फेमस है आयुर्वेदिक में। इसके साथ साथ triphala churna के बहुत सारे बेनिफिट है, जैसे कि अक्सर वो लोग जिनको कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम होती रहती है या फिर गैस से रिलेटेड प्रॉब्लम होती है, तो उनके लिए त्रिफला एक रामबाण चूर्ण कहलाता है। आई डिसऑर्डर में भी triphala churna को एक लाभदायक चूर्ण कहा गया है। triphala churna एक डायबिटिक कंट्रोल का भी काम करता है। कैसे यूज करना वो मैं आगे बताने वाला हूँ। यह एक एंटीऑक्सीडेंट का भी काम करता है। उनके साथ साथ वो लोग जिनको अक्सर दांतों, डेंटल रिलेटेड प्रॉब्लम होती रहती है, उनके लिए भी triphala churna बहुत ही अच्छा है। हेयर से रिलेटेड या फिर स्किन से रिलेटेड वो लोग जिनको अक्सर पिंपल्स होते रहते हैं, जिनकी ड्राई स्किन है या फिर बहुत ही ज्यादा ऑयली स्किन है, थोड़ी स्किन एक, एक हेल्दी नहीं, ओवरऑल देखे तो स्किन हेल्दी तब कहलाती है जब उसके चेहरे में ग्लो हो, कोई पिंपल्स रिंकल्स ना हो, तो triphala churna आपकी स्किन को भी बहुत अच्छा करता है। और सबसे इंपॉर्टेंट वो लोग जो वजन कम करना चाहते हैं उनके लिए सबसे अच्छा चूर्ण होता है triphala churna. और आयुर्वेद में किसी भी चूर्ण के, किसी भी हर्ब्स के कोई एक बेनिफिट नहीं, उसके अनेक बेनिफिट होते हैं। चलिए अब देखते हैं कि triphala churna हम यूज कैसे कर सकते हैं। तो इस तरह का आता है डाबर का triphala churna.
इसके अंदर लिखा है हिंदी में, कब्ज दूर करने में सहायक, हाजमा सुधारे एवं आंखों के लिए लाभदायक। और इसके अंदर आप देख सकते हैं तीन इंग्रेडिएंट मिले हैं और यहाँ इंग्रेडिएंट देखें तो हर पाँच ग्राम में ये बॉटनिकल नेम लिखे हैं, जो कि मैं आपको बता रहा हूँ। आमल की मतलब होता है आंवला, हरितकी मतलब होता है हरड़, विभितका होता है मतलब बहेड़ा। आंवला, हरड़ और बहेड़ा ये तीनों इक्वल क्वांटिटी में मिलके बनता है त्रिफला चूर्ण। और सबसे अच्छी बात जो मुझे डाबर के इस त्रिफला चूर्ण में लगी वो ये कि तीनों इंग्रेडिएंट का जो पाउडर मिलाया गया है वो बहुत ही फाइन है। अब बात करते हैं इसको यूज़ कैसे करना। देखिए, इसको दो या तीन तरीके से यूज़ करना है। जो तरीका नॉर्मल है वो तो मैं बताने वाला है, बट एक ऐसा तरीका जो कि आयुर्वेद में भी लिखा गया है और काफ़ी काफ़ी दशकों से लोग उसको यूज़ करते हैं और उससे काफ़ी फ़ायदा मिलता है, वो ये कि आप एक कटोरी पानी लीजिए, रात में आधा से एक चम्मच उसके अंदर त्रिफला चूर्ण यूज़ कर लीजिए, मिला लीजिए और मिलाने के बाद उसको रात भर भिगो के रहने दीजिए। सुबह उठ के खाली पेट वो उस त्रिफला जूस का पानी अगर पियेंगे तो बहुत ही फायदेमंद रहता है। उसके साथ साथ नॉर्मल तरीका ये है, आप आधा से एक चम्मच त्रिफला चूर्ण पानी या फिर छाछ के साथ दिन में दो बार पी सकते हैं। ये नॉर्मल तरीका होता है जो कि अक्सर लोग यूज करते हैं और इससे भी डेफिनेटली फायदा होता है। अब बात करें इसके प्राइस की तो ये तीन वेट वेरिएंट में आता है। सबसे पहले आता है 60 ग्राम का जिसकी प्राइस है थर्टी टू रुपीज़, उसके बाद आता है 120 ग्राम का जिसकी प्राइस है करीबन अट्ठावन रुपये, और उसके बाद आता है आधा किलो जो कि मेरे पास है वो है 164। और मैं आधा किलो का इसलिए लेके आया हूँ क्योंकि मेरे घर में सभी लोग त्रिफला चूर्ण यूज़ करते हैं रेगुलर, इसलिए मेरे यहाँ ज़्यादा क्वांटिटी में लगता है। और सबसे अच्छी बात ये हंड्रेड परसेंट natural है और इससे बच्चे से लेके बड़े सभी को फायदा होता है। तो अगर आप लेना चाहते हैं तो इसकी लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दी है, वहां से आप ओरिजिनल डाबर का त्रिफला चूर्ण बाय कर सकते हैं घर बैठे। ओवरऑल देखें तो त्रिफला चूर्ण का फायदा तभी होगा जब उसके अंदर इंग्रेडिएंट मिले गए वो अच्छी क्वालिटी के है। तो वो लोग जो त्रिफला चूर्ण लेना चाहते हैं डेफिनेटली वो डाबर का त्रिफला चूर्ण ले सकते हैं। अक्सर लोग मुझसे पूछते हैं कि वो त्रिफला चूर्ण यूज कर रहे हैं फिर भी उनको फायदा नहीं हो रहा, इसके पीछे क्या कारण है। देखिए, त्रिफला चूर्ण का फायदा 100% सभी को होता है। अगर आप अच्छी क्वालिटी का प्रोडक्ट यूज़ करेंगे तो डेफिनेटली फ़ायदा होगा। तो वो लोग जिनको त्रिफला चूर्ण से फ़ायदा नहीं हो रहा है वो प्रोडक्ट अपना रिप्लेस करके डाबर का त्रिफला चूर्ण ज़रूर यूज़ करें, क्योंकि इसके अंदर जो इंग्रेडिएंट है उसकी क्वालिटी सबसे बेस्ट है और मैं भी रेगुलर मात्रा में यूज़ करता हूँ। तो अगर आप इसको यूज़ करेंगे तो डेफिनेटली आपको फ़ायदा होगा। अगर आपको त्रिफला चूर्ण से रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम हो नीचे कमेंट कर सकते हैं, या फिर मुझे instagram at the rate live dog Abhishek पे भी मैसेज कर सकते हैं, या फिर व्हाट्सएप आपकी जो स्क्रीन में नंबर आ रहा है वहाँ पे मुझे मैसेज या फिर व्हाट्सएप कॉल कर सकते हैं। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, मेरी आपसे रिक्वेस्ट है प्लीज़ इसको लाइक ज़रूर करें। नेक्स्ट हेल्दी वीडियो में जल्द ही मिलेंगे, तब तक bye bye, thank you very much.